So, very good afternoon to everyone. आज जो मैं बताने जा रहा हूँ, यह grade 6 से आता है and आपका time काफी save हो जाएगा, you will be able to give the answer directly. The topic का नाम है, simplification. क्या कहना चाहता हूँ मैं? Suppose आपके पास कोई proper fraction है. Proper fraction वो होता है, जिसका denominator, numerator से बड़ा हो. proper fraction वो होता है, जो Q, R upon D में change हो जाएगा. Q for quotient, R for remainder and D for remainder. So, suppose, the rule number, जो मैंने rule बनाया है, उस rule को सुनना. जब addition हो, जब addition हो, जैसे 7 plus 4 upon 5 को मुझे simplify करना है. Traditional method आप क्या करोगे? आप बोलोगे कि नीचे यहाँ कुछ नहीं है, तो 1 है. फिर आप बोलोगे 5 for 1 का LCM लोग, डन. LCM 5 for 1 का क्या आएगा? 5 आएगा. फिर आप क्या करोगे? 5, 7, 4, 35, plus 4, 39 by 5. यहीं लिखोगे ना? और उसका Q, R, D करोगे, तो यहीं लिखोगे. अब आप मेरे ट्रिक के बाद डारेक्ट लिख दोगे. रूल क्या है? मेरा डिनोमिनेटर जो है, वो निउम्रेटर से बड़ा होना चाहिए. प्रॉपर फ्रैक्शन. So, can you see 7 plus 4 by 5? कुछ मत करो, दोनों को चिक्का दो. दोनों को साथ में लिख दो. 7 plus 4 upon 5 को मैंने लिखा 7, होल नामबर 4 by 5, आप चेक करके देख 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 देख. 13 plus 9 by 11, क्या दिखा? 13 plus 9 by 11, डिनोमिनेटर बड़ा है, साथ में अटेच कर लो, साइन हटा दो, बस. चिक है? अब आपके दिमाग में आ रहा होगा, सब्ट्रैक्शन हो तो क्या करूँ? सब्ट्रैक्शन का भी कंसेट होई है, डिनोमिनेटर, ये रूम में तभी लगाऊँगा, जब मेरा डिनोमिनेटर, नियूमिनेटर से बड़ा होगा. अब देखो, 13 minus 9 by 11, इसका फॉर्मूला सुनना, minus के case में, जो भी आपका whole number है ना, उसमें से 1 minus कर लेना, जो भी आपका whole number है, यहाँ क्या है, 13, तो 13 में से मैंने 1 minus क्या, क्या बचा? 12. अब जो भी आपके fraction का अंतर है, difference है, 11 minus 9 क्या होता है? 2, वो आगया नियूमिनेटर में, और 11 आगया डिनोमिनेटर में, एक और देखें, minus क्याला, 17, 17, 17, 17, you can say 17 minus 13 by 17, 17, okay, and I want to write in QRD form, तो rule 17 में से बन गया, 16, इनका difference कितना है, 4, नीचे answer, बस, इतना सा ही करना है, इस से आपको जो simplify आएगा, नेक्स वीडियो मेरा देखना, बडे वाले जो simplify आते हैं, वो कितने आसान लगेंगे, with this note, again, a very thank you, kindly subscribe my videos, okay, this is from Krakati class, thank you all of you.